Hello friends, Make Money Trading Academy में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज है twenty third of April two thousand twenty four और हम बात कर रहे हैं banknifty के बारे में। तो दोस्तों देखिए, आज banknifty की जो क्लोजिंग हुई है वो forty seven thousand nine hundred fifty, nine hundred seventy के पास क्लोजिंग हुई है। ये आपको दिखा दे रहा हूँ क्लोजिंग पॉइंट forty seven thousand nine hundred seventy, ठीक है, ये आज की क्लोजिंग प्राइस है। और मार्केट ने पिछले दिन से 45 पॉइंट ऊपर जाके क्लोजिंग मार्केट ने दिया है। सो, दोस्तों ये जरा देख लीजिए, पिछले दो दिन से मार्केट ओपनिंग तो ऊपर हो रही है लेकिन क्लोजिंग नीचे कर रहा है मार्केट। ऊपर आज ओपन हुआ था मार्केट बट नीचे क्लोजिंग। बट एनीवेज मार्केट अभी भी अच्छे हाथों में है, मार्केट बुलिश हाथों में है, मार्केट बायर्स के हाथों में है। कैसे बायर्स के हाथों में मैं आपको समझाता हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो प्राइस एक्शन है एक बार आपको दिखा देता हूँ। ये जरा देखिए, मार्केट जो है ऊपर से यहाँ पर आया, ऊपर से मार्केट नीचे आया इस जगह पे, तो ये लोअर लो बना, देन लोअर हाई बना, देन लोअर लो बना, और इस जगह पर मार्केट ने डे बिफोर यस्टरडे मार्केट ने यहाँ पर क्लोजिंग दिया था, ठीक है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था, एक इंपॉर्टेंट लेवल था। इसके बाद हमने एक्सपेक्ट किया था कि अगर ये स्विंग हाई अगर टूट जाता है, दोस्तों हर वक्त ध्यान रखिएगा कि डाउन ट्रेंड जब रहता है मार्केट में तो lower low lower high lower low lower high इस फॉर्मेशन में मार्केट जाता है नीचे, ठीक है। तो जब तक स्विंग हाई नहीं टूटता है दोस्तों तब तक क्या हम लोग इंटैक्ट हम समझते हैं कि मार्केट अभी कंटिन्यू सेम डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब डाउन ट्रेंड की तरफ जा रहा है। बट जैसे ही प्रीवियस स्विंग हाई एक बार टूट जाता है तो हम समझ जाते हैं कि मार्केट अब ऊपर की तरफ जा सकता है। सो देखिए इस जगह पे जरा देखिए, मार्केट यहाँ पर आ चुका था। तो जब यहाँ पर मार्केट आ गया था तो मैंने आप सब लोगों से डिस्कस किया था कि मार्केट अगर इनकेस गैप डाउन खुला, थोड़ा सा भी गैप डाउन खुला और नीचे आके अगर ऐसे ब्रेकआउट करेगा तो ये एक बहुत अच्छी एंट्री होगी, क्योंकि ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न बना हुआ है और यहाँ पर हमें बाई करना होता है, देन फिर मार्केट ऊपर चला जाता है, ठीक है। दूसरी बात ये, दूसरी बात ये जरा देखिए कि मार्केट ने क्या किया, मार्केट यहाँ लोअर लो बनाया, लोअर हाई बनाया, यहाँ तक आया मार्केट, सेम हाई पर मार्केट ने क्लोजिंग दी, बट अगले दिन जो मार्केट की ओपनिंग हो गई सीधे मार्केट ने ऊपर क्लोजिंग दे दिया। तो जब कभी भी मार्केट दोस्तों ऐसे क्लोजिंग देता है, ओपनिंग देता है, तो आपको समझना होगा कि हमने ये लेवल मार्क करके रखा था कि यहाँ पर मार्केट आएगा और अगर इनकेस गैप डाउन खुल जाए, चाहे फ्लैट ओपन हो जाए, और उसके बाद अगर ऑर्गेनिक वे में ब्रेकआउट हो तो हम बाई करेंगे। बट मार्केट ने हमें बाई करने का मौका ही नहीं दिया। मार्केट ने क्या किया, सीधे गैप अप ओपनिंग कर दिया यहाँ पर, ठीक है। तो हर वक्त ध्यान दीजिए कि मार्केट अगर गैप अप खुल गया तो इसे आप ना इस लाइन को आगे स्ट्रेच कर दीजिए, ठीक है। तो अब जरा देखिए, ये स्विंग हाई भी टूट गया, ये स्विंग हाई टूट गया है ना। अगर डाउन ट्रेंड में आ रहा है मार्केट तो ये प्रीवियस स्विंग हाई टूट गया, मतलब मार्केट बुलिश हो सकता है, बट अभी भी हमारा प्राइस एक्शन बना नहीं है क्योंकि ये प्राइस हायर हाई बना है। एक बार कंफर्म होने दीजिए जब हायर लो बने। तो जब प्राइस देखिए ऊपर से नीचे की तरफ अगर आता है यहाँ पे, और ये पिछले दिन का जो सॉरी ये जो लेवल है यहाँ पे आके अगर मार्केट ने सपोर्ट ले लिया तो जरा देखिए ये हायर हाई बन गया, हायर लो बन गया। तो इस वक्त हर वक्त ध्यान रखना है कि सपोर्ट पर हमें बाई करना होता है। तो अगर मार्केट में, में यहाँ पर कोई बाइंग मोमेंटम दिखा, यहाँ कुछ भी बाइंग मोमेंटम दिखा तो तुरंत आपको बाई करना चाहिए, फिर मार्केट ऊपर चला जाता है। और नेक्स्ट फिर जो होता है, ये टारगेट हमारा ये होता है, ये हमारा जो स्विंग हाई होता है, ये हमारा टारगेट होता है। अब आप समझिए market higher high higher low बन चुका है, अब मार्केट ऊपर जाने के लिए रेडी है। तो यहाँ पर जब मार्केट ऊपर अगेन गैप अप खुल जाए, जरा देखिए आज अगेन गैप अप खुल गया, यहाँ खुल गया, तो ये हायर हाई तो बन गया, higher high higher low higher high तो बन गया, बट आज मार्केट अगेन नीचे आ गया, आज मार्केट जो है अगेन देखिए नीचे आ गया। सो ऊपर खुला लेकिन मार्केट नीचे आ गया। तो अभी ध्यान देना है कि ये जो जगह है, इस जगह को ध्यान रखिए, ठीक है, ये जो जगह है, सॉरी ये जो जगह है, इसके नीचे जब तक नहीं जाएगा मार्केट, ये higher high higher low breakout है, जब तक प्रीवियस स्विंग लो नहीं टूटेगा दोस्तों तब तक आपको बने रहना है, मार्केट अभी भी अप ट्रेंड में है, ठीक है। सो इसके नीचे जाएगा तो फिर मार्केट में गिरावट आ जाएगी। तो हर वक्त आपको प्राइस की सुननी है, प्राइस को देखना है कि प्राइस क्या कह रहा है, ठीक है। तो एक बार मैं आपको लेवल्स वगैरह दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को क्लैरिटी मिल जाए कि हाँ किस तरह से लेवल वगैरह काम करता है। तो ये देखिए दोस्तों डेली टाइम फ्रेम है। अब डेली टाइम फ्रेम में देखिए कितने सारे इंपॉर्टेंट जोन है वो मैंने मार्क करके रखे हैं। तो आप ज़रा देखिए मार्केट एक तो नीचे की तरफ से ट्रेंड लाइन का काफ़ी अच्छा सपोर्ट ले रहा है, ये आप लोग देख पा रहे हैं, मार्केट नीचे से ट्रेंड लाइन का काफ़ी अच्छा सपोर्ट ले रहा है और इसी सपोर्ट पर जब जब मार्केट आ रहा है तब तक बाइंग आ रही है मार्केट ऊपर, जब जब मार्केट सपोर्ट पर आ रहा है मार्केट ऊपर, जब जब मार्केट सपोर्ट के पास आ रहा है मार्केट ऊपर, जब जब मार्केट सपोर्ट के पास आ रहा है ट्रेंड लाइन के पास मार्केट ऊपर, फिर देखिए मार्केट सपोर्ट के पास आया और मार्केट ऊपर। सो इसका मतलब ये सपोर्ट जो है, ये ट्रेंड लाइन जो है, ये हमारे लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है दोस्तों, एक हमारे लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो आपको ध्यान रखना है कि मार्केट जब कभी भी, जिस दिन भी मार्केट इस ट्रेंड लाइन को तोड़ेगा उसके बाद मार्केट क्या है, बेरिश होगा, लेकिन जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है तब तक आप समझ के रखिए मार्केट अभी भी अप ट्रेंड में है, पहली बात। दूसरी चीज ये जरा देखिए, मार्केट ये इंपॉर्टेंट लेवल, ये देख पा रहे हैं इंपॉर्टेंट लेवल, इस इंपॉर्टेंट लेवल को देखिए, मार्केट इस इंपॉर्टेंट लेवल के पास गया है, यहाँ से नीचे आया है, फिर मार्केट इस इंपॉर्टेंट लेवल के पास गया है, मार्केट नीचे आया, अगेन ये मार्केट इंपॉर्टेंट लेवल के पास आया, मार्केट नीचे आया, अगेन मार्केट ऊपर गया, इस इंपॉर्टेंट लेवल के पास मार्केट नीचे आया। तो आप देख पा रहे हैं वन टू थ्री फोर, ठीक है, फोर टाइम्स ऑलरेडी मार्केट इस इंपॉर्टेंट लेवल तक आ चुका है, फिर मार्केट नीचे आया है। तो जरा देखिए मार्केट ये इस तरह से एक बना था इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर की तरह, तो हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था मार्केट ब्रेकआउट करके ऊपर चला जाएगा, बट हर वक्त ध्यान देना है कि प्रीवियस स्विंग लो, ये जो स्विंग लो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मार्केट ब्रेकआउट तो किया बट ब्रेकआउट बहुत सस्टेन नहीं कर पाया। ये देखिए इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेकआउट हुआ और ये एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न भी बना, ब्रेकआउट भी हो गया, लेकिन मार्केट सस्टेन नहीं कर पाया, मार्केट नीचे आ गया, मार्केट नीचे आ गया। तो आपको हर वक्त ध्यान देना है कि अभी भी ये जो स्विंग लो है अभी ये टूटा नहीं था, higher high higher low breakout, market आया है इसी जगह पे सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर गया है, ठीक है। तो अभी जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट के ऊपर है, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है, तब तक हमें समझना है कि मार्केट अप ट्रेंड में है। बट अब जरा देखिए यहाँ पे मार्केट जहां पर कल मार्केट की क्लोजिंग हुई थी, सॉरी कल जहां मार्केट की ओपनिंग हुई थी, मैं चार्ट को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, कल मार्केट की ओपनिंग जो दोस्तों हुई थी उसी इंपॉर्टेंट लेवल पर ओपनिंग हुई थी, देख पा रहे हैं, इसी इंपॉर्टेंट लेवल पे, ये जो लेवल दिख रहा है इसी इंपॉर्टेंट लेवल पे ओपनिंग हुई। मार्केट ऊपर गया, ऊपर ओपनिंग हुई, मार्केट नीचे आया और जहां पर क्लोजिंग थी प्रीवियस डे की, मतलब ये जो कल का कैंडल है उसके पहले वाले दिन, यहाँ जहां क्लोजिंग थी मतलब हाई जो था वहां मार्केट आया, सपोर्ट लेके फिर बाइंग आ गई। क्यों आई बाइंग, जरा देखिए, मार्केट हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, इसी जगह से बाइंग आई, मार्केट ऊपर क्लोज हुआ। आज मार्केट ऊपर गया है, आज मार्केट देख लीजिए, आज मार्केट ऊपर गया है, मार्केट आके यहाँ पर क्लोजिंग दिया है, यहाँ पर, ठीक है। सो अब आपको ध्यान रखना है कि अगर in case market, in case market इसके नीचे अगर जाता है, इसके नीचे, तो वापस फिर मार्केट नीचे आ जाएगा। और अगर मार्केट में, इस चीज़ को बहुत गौर से समझिएगा, और अगर मार्केट में कल कहीं फ्लैट ओपन हो गया, कहीं आसपास यहाँ ओपन हो गया, उसके बाद अगर ऊपर जाता है दोस्तों, ऊपर अगर प्राइस जाता है, नीचे से जाना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि गैप अप खुल जाए और मार्केट नीचे आ जाए। और अगर मार्केट नीचे ओपन कहीं हुआ, यहाँ कहीं ओपन हुआ और धीरे धीरे ऊपर करके अगर गया, तो ये शॉर्ट कवरिंग होगी, क्योंकि जितने लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट किया है, जिन्होंने सेल किया है, मार्केट नीचे आया है, तो जब वापस मार्केट दोस्तों देख लीजिए, मार्केट अगर नीचे खुल गया अगर और ये ऊपर जाएगा, तो इस जगह पे जितने भी शॉर्ट सेलिंग करने वाले लोग हैं, जिन्होंने सेल किया होगा, सबका स्टॉप लॉस यहाँ लगा होगा। फिर क्या है, ये बहुत तेजी से मोमेंटम मिलेगा। और कल है banknifty की एक्सपायरी, तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर कल मार्केट कहीं अगर नीचे ओपन हो गया और नीचे ओपन हो गया अगर ऊपर जाता है और ये पोजीशन, ये जो दिन का हाई है, अगर ये ब्रेकआउट होता है, तो जिन लोगों ने भी शॉर्ट किया है यहाँ पर, उसके ऊपर अगर मार्केट जाएगा फिर भी बहुत अच्छा मोमेंटम दिखेगा। और ये कौन सा लेवल है दोस्तों, ये आप जरा देखिए, 48,500 का लेवल है। तो यहाँ तक आप बहुत ईजिली आप टारगेट देख पाएंगे, बहुत अच्छा टारगेट देख पाएंगे, ठीक है। सो अभी जरा हम लोग आ जाते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम में और डिस्कस कर लेते हैं कि नेक्स्ट हम लोग किस तरह से मूव का प्लान करेंगे। अच्छा, वो कल का देखने से, कल के व्यू को देखने से पहले एक बार हम लोग देख लेते हैं आज क्या-क्या सेटअप बना था और आज हमने किस तरह से ट्रेड लिया, उन सारी चीज़ों को एक बार देख लेते हैं। सो, ये ज़रा मैं अपना टेलीग्राम चैनल ओपन करता हूँ, क्योंकि ड्यूरिंग मार्केट आवर मैं सारे चार्ट्स वगैरह शेयर करता हूँ, तो ये ज़रा देख लीजिए। और हाँ, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि टेलीग्राम ग्रुप को अभी ज्वाइन कर लें। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक डाल रखा है, तुरंत ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि Monday, Wednesday and Friday evening में रात को 9 से लेकर 10 साढ़े दस बजे तक मैं index analysis करता हूं और फ्री में, और ऑल ओवर इंडिया से वहां पर आते हैं ट्रेडर और काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है, ठीक है। सो अगर आपको जुड़ना है तो आप उस लिंक को तुरंत ओपन करके आप ज्वाइन कर लें। सो अब ज़रा देखिए, आज ही सुबह सुबह मैंने चार्ट पोस्ट किया था, this was the first chart. जब सुबह मैंने चार्ट पोस्ट किया था, ये उस वक्त दस बज के तीस मिनट, साढ़े दस बज रहा था, तब मैंने बताया था कि ज़रा देखिए मार्केट ने आवरली टाइम फ्रेम में किस तरह का फॉर्मेशन किया है। ज़रा देखिए, मार्केट लोअर लो बना था, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, यहाँ तक मार्केट आया। उसके बाद मार्केट गैप अप खुला, ठीक है, डे बिफोर यस्टरडे, तो हायर हाई हायर लो। आज देखिए मार्केट गैप अप खुला, फिर मार्केट नीचे यहाँ पे था, ठीक है, मतलब कल के, कल के क्लोजिंग के पास, कल का जो क्लोजिंग था उसी के पास मार्केट आके सपोर्ट लिया हुआ था, रुका हुआ था। सो इस टाइम पे मैंने पोस्ट किया था कि मार्केट अभी इस सिचुएशन में खड़ा है। तो अब हमें क्या करना है, अगर ये आ गया प्राइस अगर ऊपर से खुल के नीचे की तरफ आया तो ये आपको समझना है ना, हायर हाई बना, हायर लो बना, हायर हाई बना, हायर लो, और ये कल की क्लोजिंग थी, तो यहाँ अगर सपोर्ट आ गया तो बाई ऑन डिप करना है हर गिरावट में। जब अप ट्रेंड रहता है मार्केट में दोस्तों तो हर गिरावट में हम लोग बाई करते हैं। तो मैंने कहा था अगर यहाँ पर नीचे सपोर्ट के पास अगर कोई बाइंग मोमेंटम अगर आया तो हम बाई करेंगे। तो ज़रा देखिए ये चार्ट, ये मैंने पोस्ट किया, ये ज़रा देखिए मैं ड्रॉ करके भेजा था कि देखिए डाउन ट्रेंड का फॉर्मेशन यहाँ तक था, फिर मार्केट हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, हायर हाई, और यहाँ पर मार्केट था। इसके बाद ये चार्ट मैंने शेयर किया है, ये, ये फाइव मिनट का चार्ट है। फाइव मिनट के चार्ट में मैंने ये भी दिखाया कि market higher high, higher low, higher high, higher low, lower high, अभी ऐसा है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि अभी ये इस लेवल के नीचे नहीं गया है, इस लेवल के नीचे नहीं गया है, हायर हाई हायर लो इसके नीचे नहीं गया है। तो अगर हो सकता है यहाँ डबल बॉटम बना के मार्केट ऊपर जाए, अगेन बाइंग आ जाए, है ना, और अगर ये टूटेगा तो फिर मार्केट नीचे आएगा, ठीक है। लेकिन हमें याद रखना है कि जब तक ये लेवल नहीं टूटेगा, ये लेवल जब तक नहीं टूटेगा तब तक मार्केट नहीं आएगा। और ये लेवल क्या है, 47,700, ठीक है, ये याद रखना है। जब तक प्रीवियस स्विंग लो दोस्तों नहीं टूटता है तब तक हम लोग कहते हैं मार्केट बेरिश नहीं होगा, ठीक है। सो अभी ध्यान रखिए कि मार्केट में जब ये, ये पोजीशन था जब मैंने पोस्ट किया था फाइव मिनट का टाइम फ्रेम, तो नीचे से एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट बन रहा था और मार्केट ऊपर यहाँ ओपन होके मार्केट नीचे आया। तो जरा देखिए ये वही जगह है, मार्केट वहां से आया नीचे आया, ठीक है। तो हायर हाई हायर लो बना, ठीक है। तो जैसे ही ये सपोर्ट के पास आएगा, कल की क्लोजिंग के आसपास आएगा मार्केट, यहाँ पर एक बाइंग आएगी। देखिए मार्केट में बाइंग आई, लेकिन इस बार मार्केट ऊपर तक नहीं जा पाया, मार्केट ऊपर तक नहीं जा पाया क्योंकि मार्केट में इतनी सेलिंग हुई है, मार्केट यहाँ आया है और ये प्राइस थोड़ा ऊपर गया, उसके बाद मार्केट फिर नीचे यहीं पर आ गया था। तो अब ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है, तो प्राइस एक बार अगर यहाँ आया बॉटम बनाया, देन प्राइस ऊपर गया, अगेन प्राइस यहाँ आया बॉटम बना रहा है, तो ये डबल बॉटम का फॉर्मेशन हो गया कि नहीं दोस्तों? डबल बॉटम का फॉर्मेशन, तो डबल बॉटम का फॉर्मेशन हो जाए वो भी सपोर्ट के पास, तो हमें क्या करना है, बाइंग करनी है। बाई कीजिए और ऊपर का प्लान कीजिए कम से कम। सो ये चार्ट मैंने पोस्ट किया था फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे। उसके बाद ये जरा देखिए, उसके बाद ये मैंने चार्ट लिया, एक मिनट के टाइम फ्रेम पे मैंने एंट्री ली है। क्यों एंट्री लिया है एक मिनट के टाइम फ्रेम पे? क्योंकि मुझे एंट्री बहुत प्रिसाइज मिल जाती है। तो ये देखिए मार्केट यहाँ से गिरा, यहाँ आया, बॉटम बनाया, फिर प्राइस ऊपर गया, फिर मार्केट यहाँ आया, यहाँ बॉटम बनाया, फिर प्राइस ऊपर गया, प्राइस यहाँ आया, बॉटम। तो ट्रिपल बॉटम ऑलरेडी बन चुका था मार्केट में। अब ये जब प्राइस ऊपर जा रहा था दोस्तों, ये जैसे यहाँ पे ग्रीन कैंडल, तीन ग्रीन कैंडल गए, उसके बाद रेड कैंडल आया, ये ब्रेकआउट जो हुआ था मैंने यहीं बाई कर लिया था। और इस ये जो ऑल टाइम सपोर्ट था, तीनों ऑल टाइम लो जो, सॉरी मतलब आज का जो लो था, उस लो के पास मैंने लगाया था अपना स्टॉप लॉस और वन इस टू टू का मैंने टारगेट लिया था। तो जैसे ही मेरा वन इस टू टू टारगेट मिला, थोड़ा वक्त लग गया, जैसे ही मिला मैं निकल गया। तो ये मेरा फर्स्ट ट्रेड था दोस्तों, ठीक है। तो इस तरह से आपको पेशेंसली, पेशेंस, पेशेंट के साथ आपको वेट करना है। जब तक आप पेशेंस नहीं रखेंगे दोस्तों ट्रेड में, तब तक क्या होगा कि फिर आप कभी भी लंबे टाइम तक अगर वेट नहीं करेंगे तो आपको लंबे प्रॉफिट्स नहीं मिलेंगे। तो वेट करना है कि पेशेंस आपको डेवलप करना है। जितना ज़्यादा पेशेंस आपके अंदर रहेगा, लंबे टाइम के लिए आप वेट कर पाएंगे मार्केट में। अभी ज़रा देख लीजिए, सेकंड जो है ट्रेड, अब मैंने ये पोस्ट किया था कि मार्केट पिछले दो दिन से क्या हो रहा है, मार्केट ऊपर खुल रहा है, मार्केट नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, ऊपर मार्केट खुल रहा है, नीचे आ रहा है, फिर मार्केट ऊपर जा रहा था। तो कल की तरह ही मार्केट का आज का ही फॉर्मेशन था। सो ये मैंने पोस्ट करने के बाद अब ये मैंने भेजा था कि अब ये एक मार्केट एक इंपॉर्टेंट लेवल के पास आ गया है, प्राइस यहाँ आया है, सपोर्ट लिया है, प्राइस ऊपर गया, यहाँ आया है, सपोर्ट लिया है, फिर प्राइस ऊपर एकदम क्रूशियल लेवल के पास आ गया है। तो अब आपको ध्यान देना है कि नीचे ये सपोर्ट हो गया, ऊपर ये रेजिस्टेंस हो गया दोस्तों, ठीक है। अब अगर ये रेजिस्टेंस कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट होगा तो हमें यहाँ बाई करना चाहिए, ऊपर तक का हमें प्लान करना चाहिए जो वन टू टू होगा। और अगर यहाँ पर प्राइस में अगेन अगर यहाँ पर कोई बाइंग सेलिंग सेंटिमेंट अगर डेवलप होता है, यहाँ पर मार्केट में अगर सेलिंग आती है तो तुरंत सेल कीजिए, फिर मार्केट नीचे आएगा, क्योंकि मार्केट आप देख पा रहे हैं मार्केट एक रेंज में है काफी देर से, ठीक है। सो ये चार्ट पोस्ट करने के बाद अब जरा देखिए, मैंने ये पोस्ट किया था प्राइस एक्शन के साथ, सॉरी एक सेकेंड मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये ट्रेड लेने के बाद ज़रा सा रुकिए, ये फर्स्ट ट्रेड था, सेकंड ट्रेड जो था ये ज़रा सा रुकिए दोस्तों, फर्स्ट ट्रेड जो है मैंने शेयर किया, सेकंड ट्रेड ये सेकंड ट्रेड था, फर्स्ट ट्रेड कहाँ गया मैं दिखा देता हूँ आज, सॉरी ये फर्स्ट ट्रेड था दोस्तों, ठीक है, ये सेकंड ट्रेड था जो मैंने डिस्कस किया, फर्स्ट ट्रेड ये था, ठीक है, फर्स्ट ट्रेड ये था, ज़रा देख लीजिए आप लोग। ये रीजन के साथ मैंने डाला था कि मार्केट में किस तरह से हमें प्लान करना होता है। मार्केट में ओपनिंग यहाँ हुई थी, ये देखिए फर्स्ट ट्रेड है, मार्केट में ओपनिंग यहाँ हुई थी, मार्केट नीचे आया था, फिर मार्केट इस जगह पे देखिए lower low lower high lower low lower high lower low lower high lower low यहाँ तक आया, लोअर हाई। अब ये जरा देखिए इस लो को नहीं तोड़ पाया था, लोअर हाई बनाया, हायर लो बनाया, जैसे ही ब्रेकआउट हुआ दोस्तों मैंने यहाँ पे बाई किया था, ये मेरा स्टॉप लॉस था और वन टू टू का टारगेट था। ये मैंने बना के ड्रॉ करके मैंने भेजा था कि किस तरह से मैंने बाई किया था, lower low lower high lower low lower high lower low lower high lower low lower high, ये हायर लो बना, ये स्विंग हाई जैसे टूटा मैंने बाई किया, ये मैंने बना के भेजा था कि यहाँ मैंने बाई किया। सो ये मेरा फर्स्ट ट्रेड था, सेकंड ट्रेड मैंने आप लोगों को शेयर किया। तो इस तरह से मैंने आज ट्रेड लिए थे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि किस तरह से ट्रेड लेना होता है। अभी आते हैं हम लोग कल के बारे में एक बार डिस्कस कर लेते हैं, कल किस तरह से हम ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो आइए एक बार हम कल का देख लेते हैं। तो 15 मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करते हैं, ये 15 मिनट का टाइम फ्रेम ओपन हो गया। अभी ज़रा देख लीजिए, अब ये सारे लेवल हमारे सामने आ गए, ठीक है। तो अब आपको ध्यान रखना है कि कल हमें किस तरह से ट्रेड प्लान करना है। तो ये ज़रा देखिए, आज मार्केट जो है ओपनिंग यहाँ हुई, ओपनिंग यहाँ हुई, मार्केट नीचे आया और एक देख रहे हैं मार्केट एक कंसोलिडेशन कर रहा है, मतलब बार बार सेलिंग हो रही है, सेलिंग हो रही है, बट इस लेवल के नीचे मार्केट नहीं जा रहा है, नहीं जा रहा है। तो अब ध्यान दीजिए कि मार्केट ये प्राइस थोड़ा सा चार्ट को ऊपर कर देता हूँ, ये जरा देख लीजिए। मार्केट जरा देखिए ऊपर गया है, हायर हाई बनाया है, हायर लो बनाया है, हायर हाई बनाया है, मार्केट हायर लो पे है, यहाँ पर है, ठीक है। सो अब क्या है, ध्यान रखना है कि मार्केट यहाँ पे काफी कंसोलिडेशन हो चुका है। अगर ये कंसोलिडेशन के बाद और अगर थोड़ा कंसोलिडेशन हुआ, ब्रेकआउट हुआ, तो मार्केट यहाँ आएगा, नीचे आएगा, बट इसके नीचे नहीं जाना चाहिए दोस्तों। हर वक्त ध्यान रखना है कि हायर हाई बना, हायर लो बना, हायर हाई बना। अभी ये हमारा स्विंग लो है, ये हमारा स्विंग लो है, ये नहीं टूटना चाहिए। ये टूटेगा, ये 47,700 है, ये अगर टूटेगा तो फिर मार्केट बेरिश हो जाएगा। तो अभी मार्केट ऊपर गया है, हायर हाई बनाया है, मार्केट अभी यहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर है। तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। मार्केट हो सकता है यहाँ पे सपोर्ट, क्योंकि देख रहे हैं काफी यहाँ पर ऐसे टहला है, टहला घुमा है यहाँ पे। अगर हो सकता है मार्केट यहाँ से मार्केट ऊपर चला जाए, है ना, ऊपर चला जाए। और अगर एक्सक्यूज मी, और अगर मार्केट यहाँ से अगर ब्रेकडाउन देगा तो यही अभी हमारा पहला टारगेट होगा डाउन साइड में, यही हमारा पहला टारगेट होगा ये डाउन साइड में, क्योंकि मार्केट अभी higher high, higher low, higher high अभी सेम ये इसी जगह पर है। हो सकता है मार्केट यहाँ सपोर्ट लेके फिर मार्केट ऊपर जाए, या तो फिर मार्केट लोअर हाई बना के अगर ब्रेकडाउन करेगा तब ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन जाएगा, तब मैं सेल करूंगा, तब मैं नीचे का टारगेट लूंगा, ठीक है। तो जब तक मार्केट अभी इसके ऊपर है, इसके ऊपर है, तब तक आपको खुश रहने की जरूरत है कि मार्केट अभी अप ट्रेंड में है। अब जरा देखिए, अगर मार्केट ओपनिंग हो गई फ्लैट, अगर कल मार्केट की ओपनिंग यहाँ फ्लैट अगर होती है, इसके बाद अगर ये ब्रेकआउट होता है और इस लेवल को तोड़ना शुरू करता है, तो जान लीजिए कि कल है banknifty की एक्सपायरी। जिन जिन लोगों ने यहाँ सेल किया है, सेल किया है, सबके स्टॉप लॉस ऊपर लगे होंगे, फिर शॉर्ट कवरिंग आनी शुरू होगी, ठीक है। जैसे ही ये ऊपर जाएगा मार्केट, शॉर्ट कवरिंग आनी शुरू होगी। और ये एकदम ध्यान रखिए कि अगर मार्केट ऊपर यहाँ पे, यहाँ तक अगर मार्केट आ गया, ठीक है, या गैप अप खुल गया, यहाँ अगर मार्केट आ गया, इसके ऊपर अगर गया, क्योंकि जितनी भी सेलिंग हुई है यहाँ पर, तो यहाँ पर जैसे इसके ऊपर जाएगा शॉर्ट कवरिंग बहुत तेजी से आएगी, सारे जो शॉर्ट, जो शॉर्ट सेलर हैं वो बाहर निकलेंगे, ठीक है, बाहर निकलेंगे, फिर मार्केट बहुत तेजी से जाएगा। तो यहाँ से लेके यहाँ तक एक बहुत अच्छा टारगेट मिलेगा 48,500, ये हम चेज कर सकते हैं इंट्राडे में 48,500। सो इस तरह से कल आपको ट्रेड प्लान करना है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिला होगा। अगर दोस्तों आपको कुछ वैल्यू मिला, कुछ सीखने को मिला, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। और हाँ, अगर चैनल में फर्स्ट टाइम अगर आप आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को मैं यहीं पर वाइंड अप करता हूँ। फिर मिलता हूँ अगले किसी वीडियो में अगले किसी टॉपिक के साथ दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय।